Hello everyone, welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम filatex इंडिया लिमिटेड कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो जैसा कि इस कंपनी की शेयर प्राइस एक सौ तेरह रुपये और एक दिन में 10 परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में 19 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक महीनों में 22 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, छः महीनों में छः परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में यहाँ पर 11 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले पाँच सालों में 330 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो 1300 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। इस stock ने, इस कंपनीज ने काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न्स दिए है। तो अब हम बात कर लेते हैं कंपनीज के टेक्निकल पर, फिर हम कंपनीज के फंडामेंटल्स पे चर्चा करेंगे। तो जैसा कि हम टेक्निकल की बात करें तो इस stock में काफ़ी तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। और हम बात करें वन डे के टाइम फ्रेम पे, तो वन डे के टाइम फ्रेम पे ऑलमोस्ट यही एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है एक सौ बीस रुपये का। अगर ये एक सौ बीस रुपये के लेवल को प्रॉपर ब्रेक करता है तो stock में तेजी हमें देखने को मिलेगी। नेक्स्ट टारगेट एक सौ पैंतीस रुपये हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि जब भी stock में तेजी होती है तो वही पुराने रेजिस्टेंस पर आकर ही stock रिवर्स करता है। ऑलमोस्ट ये टारगेट अचीव हो चुका है शॉर्ट टर्म टाइम फ्रेम के लिए। एक सौ पैंतीस रुपए के लेवल करने ब्रेक होने के बाद सीधा टारगेट एक सौ चालीस रुपए हमें देखने को मिलेगा, जो कि नेक्स्ट रेजिस्टेंस अभी हमें देखने को मिल रहा है। डेली टाइम फ्रेम के बाद वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो वीकली टाइम फ्रेम पे ऑलमोस्ट काफी टाइम से ये stock यही सपोर्ट ले रहा था और एग्जैक्ट यही सपोर्ट लेकर stock में काफी तेजी देखने को मिली। अगर ये नब्बे रुपए के लेवल को प्रॉपर ब्रेक करता है नीचे की ओर तो एक बड़ी गिरावट यहाँ देखने को मिल सकती है। बट और आप यहाँ देखो पुराना जो रेजिस्टेंस था, पिछला जो रेजिस्टेंस था वो भी यही हमें देखने को मिला। One time, two time, three time ये रेजिस्टेंस अभी लेते हुए देखने को मिल रहा है। मंथली टाइम फ्रेम के हिसाब से बात करें तो मंथली टाइम फ्रेम पे काफी अच्छा रिटर्न्स दिया है। जैसे ही इसने अपना पुराना रेजिस्टेंस यहाँ पे ब्रेक किया था तो stock में काफी तेजी हमें देखने को मिली थी। अब हम बात कर लेते हैं कंपनीज के फंडामेंटल्स पर। तो जैसा कि हम कंपनी के फंडामेंटल्स को देखते हैं तो ये जो कंपनी है यहाँ पे synthetics, yarn, textile and polyester chips, narrow fabrics etcetera में वर्क कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन पच्चीस सौ सैंतीस करोड़ का है। Stock का लो बहत्तर रुपए, stock का है एक सौ तैंतालीस रुपए, जो कि हमने यहाँ टेक्निकल पे देखा है। डिविडेंड यील्ड point three six percent है, कंपनी यहाँ डिविडेंड भी दे रही है। Stock का आर ओ सी पैंतीस परसेंट है, रिटर्न ऑन इक्विटी बत्तीस परसेंट है, प्रमोटर होल्डिंग काफी अच्छी है sixty four percent, pledge share zero है और डेप्ट इक्विटी पॉइंट थ्री थ्री है, यानी कंपनी पर जो डेप्ट है तीन सौ अट्ठावन करोड़ का है, यानी लो डेप्ट वाली कंपनी है। क्वार्टरली प्रॉफिट्स की बात करें तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी का quarter on quarter basis profit काफी बढ़ते हुए देखने को मिला था। अभी कंपनी का जून क्वार्टर का जो प्रॉफिट है काफी गिरते हुए देखने को मिला। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो year on year basis almost काफी अच्छा प्रॉफिट यहाँ बढ़ते हुए देखने को मिला था और अभी कंपनी का जो प्रॉफिट है दो सौ चौरानवे करोड़ देखने को मिला है। कंपनी के पास काफी अच्छा रिजर्व है।
और 1000 करोड़ का, और बोरोइंग्स काफ़ी कम करती जा रही है कंपनी। 720 करोड़ से अभी कंपनी का जो बोरोइंग्स है ऑलमोस्ट हाफ हो गया है। अगर हम बात करें यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग की, तो प्रमोटर्स के पास 64% के स्टैक्स है। डीआईएस ने काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट कर रखा है 4% का, और पब्लिक होल्डिंग 30% की है। बीएसई पर अगर हम देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हो कॉर्पोरेट एक्शंस में ये कंपनी बाईबैक लेकर आई थी 2021 में 40 पैसे का डिविडेंड भी दिया और 18 में stock स्प्लिट किया गया था दस रुपए के फेस वैल्यू से दो रुपए की पे। तो क्या इस stock को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? जैसे कि हम कंपनीज के फंडामेंटल्स को देखते हैं तो कंपनीज के फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, कंपनीज के रिजर्व्स एंड कंपनीज के प्रॉफिट्स काफ़ी बढ़ते हुए देखने को मिले। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ये कंपनीज आपके लिए बेस्ट होगी। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने financial advisor से बातचीत कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब शेयर कीजिए। Thank you.